Everyone, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, BSF की तरफ से एक नोटिफिकेशन आउट करा गया है जिसमें कि एसआई की पोस्ट आई है और हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल की पोस्ट है। तो इस वीडियो में इसकी Selection Process से लेकर सिलेबस टॉपिक वाइज और जितने भी इसके प्रोसेस होते हैं रिक्रूटमेंट के, सब कुछ जानेंगे। तो वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में। तो सबसे पहले आप ये वैकेंसी देख लो, ये टोटल जो वैकेंसी है दो सौ से ज़्यादा यहाँ पर निकाली गई है। ओवरऑल हम बात करें तो दो सौ इक्यासी वैकेंसी यहाँ पर bsf की तरफ से आई है, जिसमें कि आपका हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल और आपका एसआई की पोस्ट है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर हम बात करें कि जो पोस्ट वाइज एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्या रखी गई है और Salary क्या होगी, तो सबसे पहले यहाँ पर एसआई की पोस्ट देखें हम। एसआई जो मास्टर की पोस्ट है वो ग्रुप बी की पोस्ट होती है, ठीक है। इसमें टोटल आठ वैकेंसी निकाला गया है और यहाँ पर इसकी जो Salary होगी वो पैंतीस हज़ार से लेकर आप देख सकते हो एक लाख बारह हज़ार चार सौ के अराउंड इसकी Salary रहेगी और लेवल सिक्स का ये आपका जॉब रहेगा, ठीक है। यहाँ पर Age Limit की बात करें, अट्ठाईस से बाईस से अट्ठाईस साल यहाँ पर आपका Age Limit होने वाला है। और इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने ट्वेल्थ किसी भी रिकॉग्नाइज बोर्ड से करा है तो आप यहाँ पर फॉर्म को भर सकते हो। उसके साथ साथ आपको यहाँ पर चाहिए सेकेंड क्लास मास्टर सर्टिफिकेट जो कि सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट से यहाँ पर इशू होनी चाहिए, तो आप इस फॉर्म को फिल कर पाओगे। आगे चले तो जो एसआई इंजन ड्राइवर का जो पोस्ट आया है, ग्रुप बी की ये पोस्ट है और इसकी भी Salary सेम रहेगी और लेवल सिक्स का ये भी जॉब है, ठीक है। Age Limit भी यहाँ पर सेम रहेगा बाईस से अट्ठाईस साल और जो क्वालिफिकेशन है वो जो पहला क्वालिफिकेशन वो बिल्कुल यहाँ पर सेम रहेगा। अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखा है किसी बोर्ड से तो आप फॉर्म भर सकते हो। और इसमें first class engine driver certificate चाहिए इशू, वो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट से होना चाहिए या स्टेट गवर्नमेंट से होना चाहिए, दोनों यहाँ पर वैलिड रहेगा। नेक्स्ट हम देखें एसआई वर्कशॉप का जो पोस्ट है उसमें ग्रुप बी की तो पोस्ट है ही, ठीक है। अगर हम बात करें Salary की तो Salary तो सेम रहेगा, Age Limit में यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है, बीस से पच्चीस साल यहाँ पर Age Limit, यानी कि पच्चीस साल तक अगर आपके एज है तो भर सकते हो, पच्चीस साल से ज़्यादा तो आप यहाँ पर फॉर्म नहीं भर पाओगे। इसकी क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने बैचलर्स डिग्री कर रखा है मैकेनिकल इंजीनियरिंग में तो बिल्कुल आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हो, या इसके इक्विवेलेंट कर रखा है तो बिल्कुल आप फॉर्म भर पाओगे, ठीक है। और करके यहाँ पर दिया गया अगर आपने थ्री ईयर डिप्लोमा कर रखा है मैकेनिकल में तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हो, और ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग कर रखा है तो भी आप इस फॉर्म को फिल कर पाओगे। फिर आते हैं हेड कांस्टेबल पे, जो मास्टर की पोस्ट है उसमें आपको ग्रुप सी का ये पोस्ट रहेगा, ठीक है। बावन वैकेंसी है टोटल और पच्चीस हज़ार से स्टार्टिंग Salary रहेगी, लेवल फोर के तहत आपको ये Salary मिलेगी। बीस से पच्चीस साल Age Limit यहाँ पर रखा गया है। मैट्रिकुलेशन आपने कर रखा है, बिल्कुल आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। ऊपर से यहाँ पर एक सर्टिफिकेट भी मांगा है, रैंक सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो बिल्कुल आप इस फॉर्म को फिल कर पाओगे। फिर हम बात करें हेड कांस्टेबल की जो इंजन ड्राइवर की पोस्ट है ग्रुप सी की है, Salary वगैरह देखिए तो बिल्कुल सेम रहेगा, लेवल फोर का जो रहेगा, ठीक है। और बीस से पच्चीस साल इसकी Age Limit रखी गई है। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर मैट्रिक क्वालिफिकेशन रखा गया। अगर आपने टेंथ पास किया है तो बिल्कुल आप इस फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है, देख सकते हो यहाँ पे। और फिर यहाँ पर posing second class engine certificate, driver का सर्टिफिकेट यहाँ पर होना चाहिए आपको, तो इस फॉर्म को आप फिल कर पाओगे। नेक्स्ट हम देखें तो फिर आपका हेड कांस्टेबल का ही पोस्ट है, जिसमें कि आप देख सकते हो Salary सेम है, Age Limit भी सेम है और मैट्रिकुलेशन आपने कर रखा है, बिल्कुल आप फॉर्म को भर सकते हो। इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग अगर आपके है डिप्लोमा में तो आप इस फॉर्म को फिल कर पाओगे। डीजल, पेट्रोल इंजन और मैकेनिक अगर है आपका तो यहाँ पर इस फॉर्म को आप फिल कर सकते हो। फिर यहाँ पर जो सीटी का पोस्ट है उसके लिए हम देखें तो यहाँ पर इक्कीस हज़ार से Salary स्टार्टिंग रहेगी, लेवल थ्री की जॉब है, बीस से पच्चीस साल इसका भी Age Limit है। और मैट्रिकुलेशन यहाँ पर भी मांगा गया है, मैट्रिकुलेशन अगर पास हो तो बिल्कुल आप फॉर्म वो फिल कर सकते हो। इसके लिए और कुछ यहाँ पर Eligibility मांगी गई है, जैसे कि देख देख सकते हो यहाँ पर वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको, ठीक है, in operation of boat below two sixty two sixty five H P, ठीक है, ये होना चाहिए आपके पास। और स्विमिंग आपको आना चाहिए, अगर स्विमिंग नहीं आता तो यहाँ पर आपको दिक्कत हो सकती है, स्विमिंग यहाँ पर आना चाहिए, तो ये भी यहाँ पर नेसेसरी है, मेंशन कर दिया गया है। तो ये कुछ यहाँ पर इसका क्वालिफिकेशन है। अब हम बात करते हैं इसके Selection Process के बारे में। अगर हम फ़ीस की बात करें तो जो ग्रुप बी की पोस्ट है उसके लिए फ़ीस रखा गया है दो सौ और जो ग्रुप सी की पोस्ट है उसके लिए फ़ीस रखा गया है यहाँ पर हंड्रेड रुपीज़, ठीक है, हंड्रेड रुपीज़ और दो सौ आपका यहाँ पर फ़ीस रखा गया है। बाकी कैंडिडेट जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं, you R O B C के लिए जो एस सी एस टी से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जो बी एस एफ के एक्स सर्विस मैन है उनके लिए कोई भी फ़ीस नहीं रखा गया है, वो फ्री में इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे। ओके गाइस, तो ये आपका यहाँ पर शॉर्ट नोटिफिकेशन में। अब हम बात करते हैं इसके Selection Process के बारे में, क्या क्या यहाँ पर आपका Selection Process में होने वाला है। अगर Selection Process की बात करें तो यहाँ पर दो फेजों में Selection Process को डिवाइड करा गया है। पहला आपका रहेगा रिटन एग्जामिनेशन, फिर आपका आएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो होता है सो, और फिर आपका यहाँ पर जो होगा वो फिजिकल मेजरमेंट होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, ट्रेड टेस्ट होगा और मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम आते हैं यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन में और देखते हैं जो एग्जाम पैटर्न है, Selection Process है जो आपका रिटन एग्जामिनेशन का वो क्या रहेगा। तो अगर सिलेबस की बात करें, ये देख सकते हो ये आपका एसआई का सिलेबस है, एसआई मास्टर का। इसमें हम देखें तो टोटल आपका सौ नंबर का एग्जाम है, सौ क्वेश्चन रहेगा, जिसमें कि general awareness, reasoning ability, numerical ability और ट्रेड अवेयरनेस रहेगा, ठीक है। तो जनरल अवेयरनेस के पार्ट देखते हैं, जनरल अवेयरनेस के पार्ट में क्या क्या रहेगा, करेंट अफेयर रहेगा, ठीक है, जनरल साइंस रहेगा, फिर आपका इंडियन हिस्ट्री से क्वेश्चन रहेगा, कल्चर हो गया, ज्योग्राफी, ये सारे यहाँ पर टॉपिक आपके करंट अफेयर के पार्ट में, मतलब जो जनरल अवेयरनेस का पार्ट है उसमें रहेगा। रीजनिंग में कोडिंग डिकोडिंग सीरीज से क्वेश्चन रहेगा, ठीक है, फिगर क्लासिफिकेशन हो गया, रिलेशन कॉन्सेप्ट हो गया, डिस्टेंट एंड डायरेक्शन हो गया, ठीक है, विजुअल मेमोरी हो गया, ये सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पर रहने वाले हैं रीजनिंग में। आगे चले तो न्यूमेरिकल एबिलिटी में आप देख सकते हो यहाँ पर एवरेज परसेंटेज, प्रॉफिट एंड लॉस, ठीक है, discount ratio, time and work, ये सारे जो जनरल कॉम्पिटिशन में पूछा जाता है यही सारा टॉपिक आपका यहाँ पर होने वाला है, तो ये आप देख सकते हो। फिर आता है आपका ट्रेड अवेयरनेस, जिसमें कि आप देख सकते हो मैनेजमेंट आपका यहाँ पर क्वेश्चन रहने वाला है, मैनेजमेंट से, नॉलेज ऑफ कॉम्पस से आपका यहाँ पर क्वेश्चन रहेगा। फिर आपका आता है the marking and using of the lead line, इससे भी आपका क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो ये आपका ट्रेड अवेयरनेस का टोटल जो टॉपिक वाइज यहाँ पर सिलेबस है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप स्क्रीनशॉट इसके ले सकते हो या टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर मैं इसको शेयर कर दूंगा। नेक्स्ट हम चले तो नेक्स्ट आता है आपका एसआई जो इंजन ड्राइवर का पोस्ट है उसकी पोस्ट है। तो इसमें आप देख सकते हो सौ नंबर का क्वेश्चन रहेगा, सौ यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे, दो घंटा का एग्जाम है। अगर हम निगेटिव मार्किंग की बात करें तो वन बाई फोर्थ इसका निगेटिव मार्किंग हो सकता है। निगेटिव मार्किंग के बारे में ज़्यादा कुछ अभी तक नोटिफिकेशन में दिया नहीं गया है। प्रीवियस ईयर की बात करें वन बाई फोर्थ रहा था, ठीक है। तो एसआई के जितने भी एग्जाम उसमें वन बाई फोर्थ आपका निगेटिव मार्किंग होने वाला है। नेक्स्ट हम देखें इसकी सिलेबस, तो बाकी जो आपका जनरल अवेयरनेस का पार्ट है, जो आपका रीजनिंग का पार्ट है, जो आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी का पार्ट है, वो सेम रहेगा। चेंज कहाँ पर होगा, ट्रेड अवेयरनेस जो होगा उसमें आपका चेंजेस देखने को मिलेगा। जैसे कि देख सकते हो ट्रेड अवेयरनेस में चेंज क्या हुआ है, यहाँ पर principle and working of internal combustion engines के बारे में पूछा जाएगा। फ्यूल सिस्टम से क्वेश्चन रहेगा, lubrication system and cooling system से क्वेश्चन रहेगा। तो ये सारा टॉपिक आपका क्या होता है, ट्रेड अवेयरनेस जो होता है वही चेंज हो जाता है। बाकी सारा जो टॉपिक रहेगा वो क्या रहेगा, सेम रहेगा एसआई की अगर हम पोस्ट की बात करें तो, ठीक है। चाहे आपका वो एसआई मास्टर की पोस्ट हो गई, एसआई एसआई आपका वर्कशॉप का पोस्ट हो गया, सबके लिए सेम आपका जो जनरल अवेयरनेस का पार्ट रहेगा वो रहेगा। बाकी ट्रेड अवेयरनेस में चेंजेस देखने को मिलेगा, जैसे कि देख सकते हो यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट यहाँ पर आपका रहने वाला है वर्कशॉप में, ठीक है। तो मैं आपको यहाँ पर ट्रेड अवेयरनेस का जो पार्ट है वो दिखाता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आगे की आप जो स्टडी करो बिल्कुल आप अच्छे से कर पाओ, ठीक है। नेक्स्ट हम चले तो नेक्स्ट है आपका हेड कांस्टेबल मास्टर की पोस्ट, ठीक है। इसके लिए हम बात करें कितने नंबर का एग्जाम होने वाला था, आप देख सकते हो सौ नंबर के एग्जाम है, सौ क्वेश्चन रहेंगे। इसमें कौन कौन से टॉपिक रहेंगे, इसमें जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी बस यहाँ पर रहने वाला है। जनरल अवेयरनेस का आप देख सकते हो करंट अफेयर से क्वेश्चन रहेगा, हिस्ट्री ज्योग्राफी रहेगा, ठीक है। और फिर हम बात करें अगर रीजनिंग की तो कोडिंग डिकोडिंग सीरीज़ रहने वाला है, अल्फ़ाबेट रिलेशनशिप, ये सब ज़रा यहाँ पर रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट चले न्यूमेरिकल एबिलिटी के बारे में, तो न्यूमेरिकल एबिलिटी में आप देख सकते हो मिक्सचर से क्वेश्चन रहेगा, एवरेज से क्वेश्चन रहेगा, percentage, profit and loss, time and distance, ये सारा आपका टॉपिक वाइज क्वेश्चन होने वाला है। नेक्स्ट देखें तो नेक्स्ट यहाँ पर आपका जो पोस्ट है वो यहाँ पर है वो कांस्टेबल का। तो गाइज इसी जो कांस्टेबल और हेड कांस्टेबल का जो पोस्ट है वो यही सारा टॉपिक सबका रहने वाला है, कुछ अलग नहीं होने वाला। देखो यहाँ पर हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल और जो आपका वर्कशॉप है वो सबका यही सिलेबस रहने वाला है, ठीक है। सिर्फ एसआई में क्या हुआ, जो ट्रेड अवेयरनेस है उसके वजह से अलग अलग सिलेबस था, इसमें सबका ये सेम कॉमन सिलेबस आपका होने वाला है। मैंने आपको टॉपिक वाइज बता दिया है कि क्या आपका रिटन एग्जामिनेशन का सिलेबस होगा। फिर आता है आपका आगे का स्टेज जो कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह होगा, ठीक है, जहाँ पर आपका सर्टिफिकेट वगैरह चेक करा जाएगा। उसके बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड कराया जाएगा और फिर आपका होगा फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, ठीक है, जिसमें कि आपका वन मील का रेस होने वाला है जो आठ मिनट का होगा, हाई जंप होने वाला है जो कि तीन फीट सिक्स इंच का होगा, लॉन्ग जंप होने वाला है जो कि एलेवन फीट का होगा, ठीक है। ये तीन अटैम्प्ट में आपको करने हैं और ये भी आपको तीन अटैम्प्ट में करने हैं, ठीक है। तो ये इसका Selection Process है और जो आपका सिलेबस है डिटेल वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। तो मैंने सिलेबस से लेकर Salary हर एक चीज़ को डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है। अगर फिर भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, वहाँ पर मैं आपको ज़रूर से रिप्लाई करूँगा गाइस। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.